नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता संस्कृति आईएएस के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा चर्चा का विषय है वह है कैसे विलुप्त हुई मानव की पूंछ, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हमारे जो पूर्वज थे वो कहीं ना कहीं वानर वंश से थे और उनकी तो पूंछ होती थी, परंतु हमारी पूंछ नहीं है, तो ये विलुप्त कैसे हुई, इसके पीछे का कारण क्या है और अभी ये चर्चा में क्यों बना हुआ है, तो ये सब हम देख लेते हैं। अभी ये चर्चा में इसलिए बना हुआ है क्योंकि जो हमारे शोधकर्ता हैं उन्होंने एक T B X T gene के जो दो टुकड़े थे उनके बीच में एक सम्मिलन पाया है और ये कहा जा रहा है कि यही सम्मिलन जो है, यही सम्मिलन हमारे जो 25 मिलियन वर्ष पुराने जो डीएनए के परिवर्तन हुए थे मानव में, जिसके कारण से जो है मानव की पूंछ विलुप्त हुई थी, उसका एक हिस्सा है। अब ये सम्मिलन जो है यहाँ पर क्या है, अलु तत्वों का जो है सम्मिलन पाया गया है और ये माना जाता है कि वानर में जो जीन है जो पूंछ बनाने के लिए आवश्यक प्रोटीन का उत्पादन करते हैं, उसके, उससे ये रोकता है, ये अलु सम्मिलन उन प्रोटीन के उत्पादनों को रोकता है। अब देखिए ये जो टी बी एस टी है, ये जो T B S T gene है, इसमें है क्या, इसमें जो है ब्राचुरी एक प्रोटीन होता है जो क्या करता है, जो पूंछ बनाने के लिए प्रोटीन होते हैं उसमें से एक प्रमुख प्रोटीन है। ये करता क्या है, विशिष्ट डीएनए जो है उनके साथ मिलकर अन्य जीनों को नियंत्रित करता है और किन जीनों को नियंत्रित करता है, जो कहीं ना कहीं पूंछ जो है पूंछ के निर्माण के लिए या पूंछ के विकास के लिए जिम्मेदार होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। आगे देखिए इसके प्रमुख बिंदुओं में आपको क्या बता रहा है, जो हमारी न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी है उसके वैज्ञानिकों ने फरवरी में नेचर पेपर में इस खोज की सूचना दी थी, यानी कि जो ये खोज थी वो न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों द्वारा की गई और उन्होंने इसके बारे में जो है नेचर पेपर में एक लेख के द्वारा आपको सूचना दी, लोगों के सामने ये पूरी जो है रिसर्च रखी। इसमें है क्या कि 25 करोड़ वर्ष पहले जो वानर या वानर्स के बीच में, वानर वंश के बीच में जो अलु दुर्घटना हुई थी, जो मैंने आपको बताया कि एक अलु सम्मिलन हुआ, वो सम्मिलन जो हुआ उस दुर्घटना के बारे में यहाँ पे बता रहा है और जो जिम्मेदार है मानव के पूंछ के लुप्त होने का। इसमें ये कहा गया कि शोधकर्ताओं ने ये पाया जो हमारा जायगोट होता है वो क्या है, उसमें एक महत्वपूर्ण जीन है जो, जिसको नाम दिया गया है अलु जीन या अलु तत्व। जैसे मैंने आपको बताया अलु का सम्मिलन हुआ, वो यहाँ पर क्या संयोगवश ही हुआ, उसका कुछ ऐसा कोई ऑथेंटिक चीज वो नहीं मिला कि किस वजह से हुआ या क्या इसका रीज़न था, वो संयोगवश ऐसा हुआ। अब ये जो सम्मिलित जायो जायगोट है ये क्या करता है, कोई भी प्राणी होता है उसकी सभी कोशिकाओं में अपनी जो है प्रतिलिपि बना लेता है। और बाद में क्या होता है, आप सभी जानते हैं कि कोशिकाओं में क्या होते हैं, डीएनए होते हैं, डीएनए में जीन्स होते हैं, और जब सारी कोशिकाओं में इसकी प्रतिलिपि बन जाएगी तो आगे क्या होगा, पीढ़ी दर पीढ़ी ये आगे बढ़ता चला जाएगा। यानी कि अभी जो हमारे अंदर जीन है वो क्या होंगे, ट्रांसफ़र होते हैं हमारी संतान में। तो इस तरीके से ये आगे ट्रांसफ़र होते चले गए और आगे ये डीएनए हमारे, हम लोगों में आज भी अंकित होता है। तो चलिए आगे देख लेते हैं आगे क्या कहता है। तो जीनोम क्या होता है, जो कोई भी एक जीव होता है उस जीव की प्रत्येक कोशिका में जो जीन का डीएनए होता है उसकी एक पूरी कॉपी की जाती है, यानी कि एक पूरी प्रति बनती है और जिसे ही कहा जाता है जीनोम। और ये जीनोम की जो जानकारी होती है उसका प्रयोग करके जो हमारी कोशिकाएं होती हैं वो प्रोटीन बनाती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि टीबीएक्सटी जो है उसमें ब्रोंचरी प्रोटीन होता है। तो ये जो प्रोटीन बन रहा है ये कोशिकाओं के द्वारा जो बन रहा है इसकी जानकारी कहाँ पे होती है, तो पूरी जानकारी जीनोम में होती है कि कौन सी कोशिका से कौन सा प्रोटीन हमारा बनेगा। आगे देखते हैं कि जो प्रोटीन होता है, प्रत्येक प्रोटीन का जो जीनोम होता है उसके लिए एक विशिष्ट खंड द्वारा जो है कोडित किया जाता है, यानी कि एक कोड बनाया जाता है जिससे पता लगेगा कि कौन सी कोशिका कौन सा जो है प्रोटीन बनाएगी। क्योंकि अगर कोड नहीं होगा तो पता कैसे चलेगा कि कौन सी कोशिका को कौन सा प्रोटीन बनाना है। जैसे हम कई जगह पे देखते हैं कि कोड में बातें की जाती हैं, तो इसी तरीके से यहाँ पर जो है कोड होता है और उस कोड को क्या कहा जाता है, उसे जीन कहा जाता है। अब देखो जो जीनोम है, जीन का जो जीनोम होता है, जीन में जो जीनोम है वो कम से कम जीन, जीन का जो है फिफ्टी, एटी फाइव से लेके नाइन्टी प्रतिशत तक का हिस्सा बनाते हैं। यानी कि जो जीनोम है एक जीन का कितना हिस्सा बनाते हैं, 85 से 90 प्रतिशत तक का जो हिस्सा है वो क्या होता है, एक जीन का जीनोम होता है। वैज्ञानिकों ने 1990 के दशक के मध्य में जीवों के जीनोम अनुक्रम को निर्धारित करना शुरू किया। उन्हें एहसास हुआ कि जो बैक्टीरिया हैं वो जो होते हैं वो एक सरल जीव होता है और उनका जो जीनोम होता है वो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। जबकि अगर देखा जाए तो उनकी जो जीवन शैली होती है, जीवन शैली जो होती है या जीवन जो होता है वो बहुत जटिल नहीं होता, वो बहुत इजी होता है। तो जो जीवाणु के जीनोम में जो जीन टेंडन रूप में व्यवस्थित होते हैं जीनोम, उसमें देखा क्या गया कि जहाँ पर एक जीन समाप्त होता है वहीं से जो है हमारा दूसरा जीन जो है शुरू हो जाता है। ये हमारा हमने देखा जीनोम के बारे में। अभी जो शोधकर्ताओं ने देखा है तो उसमें क्या देखा है, दो चीज़ें उन्होंने देखी, एक देखा है जंक डीएनए और दूसरा देखा है अणु तत्व। अब ये जो हमारे जीव होते हैं इसमें जो है डंक डीएनए क्या है और अणु तत्व क्या है वो चीज़ हम समझते हैं। तो यहाँ पे देखो बता रहा है आपको कि जटिल जीवों में जो जीन होते हैं वो काफ़ी दूर दूर होते हैं और मनुष्य में जो है केवल 1.5% जीनोम जो है प्रोटीन के लिए कोड करते हैं, बाकी जीनोम नहीं करते हैं। सिर्फ एक प्रतिशत, एक पॉइंट फाइव यानी कि बहुत कम जो जीनोम होते हैं वो प्रोटीन के लिए जो है कोड करते हैं। और यही जो जीन है उन्हें ही क्या कहा जाता है, जंक जीन। यानी कि जो जीन हमारी कोडिंग के लिए या जो हमारी प्रोटीन के लिए जानकारी दे रहे हैं कि कौन सा प्रोटीन बनेगा, कोशिकाओं को एक तरीके से नियंत्रित करें, वो होते हैं हमारे जंक जीन। जंक में क्या होता है, जंक डीएनए में एक महत्वपूर्ण अंश होता है जिसे कहा जाता है ट्रांसपोजेबल तत्व, ये भी इसमें शामिल होता है। अब ये जो ट्रांसपोजेबल तत्व होता है ये जो है डीएनए के टुकड़े में जो जीनोम के भीतर अपनी स्थिति बदल सकते हैं, यानी कि जो हमारा यहाँ पर जंक डीएनए है उसी में जो है अलु तत्व होता है। ये जो तत्व होता है ये क्या होता है कि जीन के अंदर, यानी कि जी डीएनए का अगर कोई टुकड़ा है उसके अंदर अपनी जो स्थिति है उसे चेंज कर पाते हैं, उसे कंटिन्यू चेंज कर सकते हैं, तो इन्हें ही कहा जाता है अलु तत्व। अलु तत्व होते क्या है कि इसमें जो सम्मिलन की प्रोसेस होती है उसमें होता क्या है कि किसी भी चीज़ के अंदर वो घुस सकते हैं, इसे कहा जाता है सम्मिलन। और अलु तत्व डीएनए के अंदर घुस जाते हैं, ठीक है। तो अलु डीएनए जो है लगभग ऐसा कहा जाता है कि 300 बेस को जोड़ करके बने हैं, और लेकिन इनकी जो है खुद की नकल करने और जीनोम के भीतर जो है छलांग लगाने की यानी कि सम्मिलन करने की जो क्षमता के कारण ये मनुष्य के जीनोम में कितना 1.4 बिलियन विभिन्न स्थानों पर मौजूद हैं। ये करते क्या है, पहले कहीं पर भी जाएंगे, वहाँ पर सम्मिलन करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, अपनी एक प्रति बनाते चले जाएंगे और वो प्रति जो है पूरे जो मनुष्य, जो भी मनुष्य है या जो भी जीव है उसकी प्रत्येक कोशिका में वो प्रति बन जाएगी। और क्या होगा, इसीलिए यहाँ पे आपको क्या बोल रहा है कि 1.4 मिलियन जो मनुष्य के मनुष्य है उसके जीनोम में 1.4 मिलियन विभिन्न स्थलों पर ये जो है मौजूद होते हैं। और यही एक कारण है जिसकी वजह से जो हमारे पूंछ का विकास है वो रुक गया है और मनुष्य की पूंछ जो है लुप्त हो गई है, ख़त्म हो गई है। तो चलिए इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? Homo erectus, Homo sapiens, Homo habilis या उपरोक्त में से कोई नहीं? इसका उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको इसमें अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड कुछ जानकारियाँ मिली होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।